कभी कभी कुछ कहानियां परी कथा जैसी लगती हैं अब जरा नभी इंसेन को ही देख लीजिए उनके पास एक अच्छा हेर स्टैलिस्ट बनने का पूरा हुनर मौजूद था उची उडान भरने का जज़वा भी था लेकिर राह में सबसे बड़ा रोड़ा था पैसों का भी इंसेन की है यहनों ने शिवरा सरकार की तो रोजगार योजना का लाब लेकर खुद का सेलून निस्था प्रिस किया है तात यापन यवाओं को भी रोजगार उप्लब्द करा रहा है श्रस चौन की जो योजना थी जनकलन काली बहुत सारी योजना आई थी उस समय में एसन कालेश के पीछे में एक छोटा सा था वहाँ पर काम करता था हूं काम थोड़ा कम जोड़ था उस समय में छोटा भी था फिर मुझे योजना का पता चला कि यहां से व्यापार्ट चालू करने के लिए आपको इतना लोन मिल जाएगा इतना लोन मिल जाएगा मिना मुझे अपग्रेट होना भी ज़रूरी था तो मैंने इंडोर में जाके लॉरेल इंस्टिट्यूट से ट्रेनिंग की उसके पच्चाथ लोन तब तक मेरा लोन हो गया था और फिर मैंने नई स्वाप डाली और अपना कारिस्ट चालू किया जो आप कर रहा हूं कंटिनू नभीन मताते हैं कि आज से 15 साल पहले मैं एक सामाने प्रसक्चू के रूप में पिताजी की दुकान पर काम करता था वहां से मैंने हेर स्टैलिस्ट बनने के सुरुआत की समय के साथ-साथ हैर कटिंग के काम में स्प्रता बढ़ने लगी मार्केट में अलग-लग डेजाइन के हैर कट के डिमांड भी बढ़ने लगी इनी बातों को देखते हुए इन दोर की एक संस्ता में करीव एक साल प्रसक्षन लिया फिर खंडवा लोट कर काम सुरू किया अब सबसे बड़ा सवाल था कि खुद का सेलून कैसे सुरू करें और इसके लिए पैसे का इंतजाम कहां से हो ऐसे में सिवरा सरकार उनकी मदद कार्चा अबित हुई शुरूवात में एसन कालेज के वहाँ पर बहुत छोटे से टप में काम करता था मैं कि पापा के साथ ही करता था महां से थोड़ा काम सिखा थिर उसके आद मुझे कुछ समय के साथ से नय नय काम करने के लिए अपडरेट होना पड़ा था पढ़ना अपडरेट नय काम सिखने के लिए जाना था तो मैंने इंदोर गया इंदोर से ट्रेनिंग ली और वुमेंस हैर कट वगेरा और हैर कलर यह स्कीन टेटमेंट की ट्रेनिंग लेकर मैं यहां खंडवा वापिस आकर एक थोड़ा नय रूप में पालर स्टार्ट किया मुख्यवंतरी की सौराच सिंग योजना जी कि योजना जो है उसके बारे मैं यह बोलना चाहूंगा कि बहुत अच्छी योजना है जो लोग न बिजनेश या बड़े लेवल का बिजनेश स्टार्ट करने की योगिता रहती है उसके बावजूद भी नहीं कर पाते हैं तो वह यह लोन लेके उन आगे बढ़ सकते हैं शिवराज सरकार की बेरोजगारों को रोजगार उपलब्द कराने और अपने पेरों पर खड़ा होने के लिए योजनाएं चलाई जा रही हैं इन यवाओं के माद्यम से जहां बेरोजगार यवाओं को रोजगार मिल रहा है तो वहीं वह रोजगार पैदा करने का काम भी कर रहे हैं कुछ इसी तरह का काम खंडवा के नवीन किया है क्योंकि नवीन का सेलून है और सेलून पर नवीन के साथ तीन से चार अत्रिक्त युवा भी काम करते हैं यहना महीने की पगार नवीन देते हैं